दोस्तों, अगर आप भी जो है कंप्यूटर में अपने आप को एक्सपर्ट बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आपको बता दें कि अगर आप जो है कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आपको कंप्यूटर की उन जानकारियों को तो सीखना ही होगा जो बाकी लोग सीखते हैं, लेकिन आपको साथ में कंप्यूटर की उन जानकारियों को भी सीखना होगा जो बाकी लोगों को नहीं पता होती है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्यूटर की कुछ ऐसी जानकारियाँ बताने वाला हूँ जो कि सभी लोगों को नहीं पता होती है। अगर आप इन जानकारियों को अच्छे तरीके से सीख लेते हैं तो आप कंप्यूटर में अपने आप को एक्सपर्ट फील करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गुलाब और आप देख रहे हैं GulabGuru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, आज भी जो है कंप्यूटर को शट डाउन करने के लिए लोग पुराना ही तरीका इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि स्टार्ट बटन पे क्लिक करके यहाँ से शट डाउन करना, या फिर अल्ट बटन के साथ F4 button दबा करके यहाँ पर शट डाउन ऑप्शन सेलेक्ट करके ओके पर क्लिक करके शट डाउन करना, या फिर विंडोज बटन के साथ एक्स बटन दबा करके यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से शट डाउन करना। ये सारे तरीके पुराने हैं, लेकिन आज मैं आपको शट डाउन करने का एक नया तरीका बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको क्या काम करना होगा, डेस्कटॉप पर ही माउस का राइट बटन क्लिक करिए और यहाँ पर न्यू पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको एक शॉर्टकट मिलेगा। आपको जो है ये काम सिर्फ एक बार ही करना है जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आपको क्या काम करना है, माउस का राइट बटन क्लिक करना है, न्यू पर जाना है और यहाँ पर शॉर्टकट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपके सामने इस तरीके से शॉर्टकट क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा और इसके अंदर आपको लिखना है slide to shut down dot E X E. जो मैंने लिखा है बस यही आपको लिखना है, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, इतना आपको ध्यान देना है। बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए आप इसे। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, इसके बाद आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है और इसके बाद जो है आपके डेस्कटॉप पर इस तरीके से एक शॉर्टकट बन जाएगा स्लाइड टू शट डाउन का। आप बस इस पर डबल क्लिक करिए, इस तरीके से स्लाइड टू शट डाउन करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। बस यहाँ पर पकड़ करके अगर आप नीचे ला करके छोड़ देंगे तो आपका जो कंप्यूटर है वो शट डाउन हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पर मैं शट डाउन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं जो है रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और मैं शट डाउन कर दूंगा तो रिकॉर्डिंग ख़राब हो जाएगी। लेकिन अब आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा शट डाउन करने के लिए। आप इस पर डबल क्लिक करिएगा, बस इस तरीके से स्लाइड आएगी, इसको आप नीचे ला करके छोड़ देंगे तो आपका कंप्यूटर जो है शट डाउन हो जाएगा। अगर आपको ये तरीका पसंद आया तो नीचे कमेंट करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिए। दोस्तों, कंप्यूटर की अगली जानकारी जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये आपके बड़े काम आएगी, इसे आप जो है पूरा ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, आप अपने कंप्यूटर में कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड पता कर सकते हैं। जैसे कि आप देखोगे मेरे कंप्यूटर में जो है वाईफाई मैंने कनेक्ट किया है। अब इस वाईफाई का अगर मुझे पासवर्ड पता करना है तो ये काम बड़े ही आसानी से आप कर सकते हैं। इसके लिए जो है आपको विंडोज के साथ आर बटन को दबाना है। आप विंडोज के साथ आर बटन दबाइए, ये जो रन कमांड खुलती है इसके अंदर आपको टाइप करना है N C P A dot C P L. जिस तरीके से मैंने टाइप किया है ठीक इसी तरीके से आपको भी टाइप करना है। इसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपके सामने वाईफाई का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या काम करना है, वाईफाई के ऑप्शन पे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद जो है इस तरीके से वाईफाई स्टेटस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वायरलेस प्रॉपर्टीज का। आपको क्या काम करना है, वायरलेस प्रॉपर्टीज पर डबल क्लिक करना है। अब देखिए आपके कंप्यूटर के साथ जो वाईफाई कनेक्ट है उसका नाम दिखाई देगा। जैसे कि मैंने मोबाइल फ़ोन से ही कनेक्ट किया है तो मोबाइल फ़ोन का नाम दिखाई दे रहा है। लेकिन इस वाईफाई का अगर मुझे पासवर्ड देखना है तो सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए नेटवर्क सिक्योरिटी की आपको दिया गया है, यही आपके कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड है। इसे पूरा देखने के लिए आप शो कैरेक्टर पर क्लिक करिएगा तो आपके कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड आपको दिख जाएगा। इस तरीके से आप कंप्यूटर में कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड पता करके उसे आप जो है दूसरे सिस्टम में भी इस्तेमाल कर पाएंगे और उस वाईफाई को यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों अब मैं जो आपको कंप्यूटर की अगली जानकारी बताने वाला हूँ, ये जानकारी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए जो है पूरा ध्यान से समझिए। जैसे कि आपका ये कंप्यूटर है, आपके कंप्यूटर में कौन सी चीज़ों को कब इस्तेमाल किया गया था वो डेटा जो है आप देख सकते हो। इसे आप इस तरीके से समझिए कि ये आपका कंप्यूटर है, आपके कंप्यूटर को आपके दोस्त ने इस्तेमाल किया और आप ये पता लगाना चाहते हैं कि आपके दोस्त ने कौन सा फोल्डर, कौन सा फाइल, कौन सा वीडियो, कौन सा फोटो कब ओपन किया था, तो वो जो है आप बड़े ही आसानी से देख सकते हैं। इसके लिए बस आपको एक छोटा सा काम करना है, विंडोज के साथ आर बटन को दबाना है। ये जो रन कमांड आपके सामने खुली है ना, इसके अंदर बस यही टाइप कर देना है, रीसेंट। देख सकते हो स्पेलिंग, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। रीसेंट लिखने के बाद बस आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो फाइल, वो फोटो, वो वीडियो, वो पीडीएफ, वो फोल्डर सब कुछ जो है ओपन हो जाएगा और साथ में जो है यहाँ पर डेट भी मेंशन रहेगी कि रिसेंट में जो है अभी कौन सा वीडियो या फिर कौन सा फोटो या फिर कौन सी फाइल को इस्तेमाल किया गया था, सब कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों अगली जानकारी ms word से है। आप ms word में लिखी संख्याओं को शब्दों में बदल सकते हैं। जैसे कि मैंने ms word में कुछ संख्याएं लिखी हैं और अगर मुझे इन संख्याओं को शब्दों में बदलना है तो ये काम ms word में बड़े ही आसानी से आप कर सकते हैं। इसके लिए जो है जो भी आप अंकों को शब्दों में बदलना चाहते हैं उन अंकों को लिख लीजिए। इसके बाद उन अंकों को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जो है कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ F9 button को प्रेस करिए, इस तरीके से ब्रैकेट बन जाएगा। आगे जो है आपको लगाना है बराबर का निशान। इसके बाद जो है आपको एक एक करके पीछे आ जाना है और यहाँ पर लगाना है बैकवर्ड स्लैश इस तरीके से। इसके बाद लगाना है आपको स्टार और इसके बाद जो है आपको लिखना है कार्ड TEXT। बस आपको यही काम करना है। इसके बाद जो है अब आपका काम हो गया है। अब आपको इसी पर जो है माउस का राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपडेट फील्ड पर जो है क्लिक कर देना है। ऐसा करते ही जो है जो भी आपने संख्या लिखी थी वो जो है शब्द में कन्वर्ट होकर के आपके सामने आ जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अगली जानकारी मैं आपको कंप्यूटर की बताने वाला हूँ वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अक्सर दोस्तों आप अपने कंप्यूटर को जब भी ऑन करेंगे तो वहाँ पर जो है प्रोसेसिंग चलती है, जल्दी से लोड नहीं लेता है, यानी कि आपका कंप्यूटर हैंग करता है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि जब भी आप अपने कंप्यूटर को ऑन करेंगे तो कुछ ऐसे अनवांटेड ऐप्स होती हैं जो ऑटोमेटिक आपके बैकग्राउंड में रन करना शुरू हो जाती हैं, यानी कि आप उन्हें चालू भी नहीं करते हैं फिर भी वो ऑन हो जाती है। ऐसे में जो है प्रोसेसिंग होने लगती है और आपका जो कंप्यूटर है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाता है। ऐसी कंडीशन में आप उन ऐप्स को जो है बैकग्राउंड में न चले, इसके लिए उन्हें जो है डिसेबल कर सकते हैं। डिसेबल करने के लिए आपको विंडोज के साथ एक्स बटन को दबाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा टास्क मैनेजर का, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर स्टार्टअप ऐप्स करके ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके अंदर वो सारी एप्लीकेशन आपको मिलेंगी जो कि आपके कंप्यूटर के स्टार्ट होते ही ऑटोमेटिक जो है बैकग्राउंड में स्टार्ट हो जाती हैं। अब इनमें से आप जो भी एप्लीकेशन को डिसेबल करना चाहें उसे डिसेबल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने व्हाट्सएप को डिसेबल करके रखा है, टेलीग्राम को डिसेबल करके रखा है, स्काई पे को डिसेबल करके रखा है। ध्यान आपको ये देना है कि जो आप माइक्रोसॉफ्ट की एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं या फिर कोई सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं उन्हें जो है आपको डिसेबल नहीं करना है। और अगर आपने अपने कंप्यूटर में जो है कोई भी एंटीवायरस रखा है तो उसे आपको डिसेबल नहीं करना है। बाकी आप जिन भी एप्लीकेशन को यूज़ ज़्यादा नहीं करते हैं, आपको ज़्यादा काम नहीं है, तो आप उन्हें जो है यहाँ से डिसेबल करके रख सकते हैं। डिसेबल करने के बाद जो है जब आप अपने कंप्यूटर को इस्तेमाल करोगे तो पहले से काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और फास्ट आपका कंप्यूटर चलेगा। दोस्तों अब मैं जो आपको कंप्यूटर की जानकारी बताने वाला हूँ, इस जानकारी का इस्तेमाल करके आप अपना Internet बचा सकते हैं। अक्सर आपने सुना होगा और आपके साथ हुआ भी होगा कि जैसे ही आप नया लैपटॉप या फिर नया कंप्यूटर लेते हैं तो आपका नया लैपटॉप या फिर कंप्यूटर Internet की जो खपत है वो काफ़ी ज़्यादा करता है। कुछ ही समय में जो है आपका दो जी बी, डेढ़ जी बी, तीन जी बी डेटा जो है समाप्त कर देता है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है या फिर किसी भी बंदे के साथ ऐसा हो रहा है तो आप इसे जो है रोक सकते हैं, इसे बंद कर सकते हैं और अपना Internet बचा सकते हैं। चलिए इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। इसके लिए जो है आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है और ये जो ऊपर सर्च बार दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है सर्विसेज। सर्विसेज लिखने के बाद जो है यहाँ पर सर्विसेज आ जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है आप यहाँ पर सर्विसेज में आ जाएंगे और यहाँ पर जो है काफ़ी सारी सेटिंग मिलेगी। यहाँ पर आपको जो है सबसे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद जो है यहाँ पर आपको विंडोज अपडेट लिखा हुआ मिलेगा, आप इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेंगे और यहाँ पर देखिए स्टार्टअप टाइप में ऑटोमेटिक लिखा है।
यानी कि आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में विंडोज़ का कोई अपडेट आएगा तो वो ऑटोमेटिक जो है अपडेट होना शुरू हो जाता है। इसी वजह से जो है आपका Internet जल्दी से ख़त्म हो जाता है। आपको क्या काम करना है, अगर आप Internet की खपत को कम करना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं, तो आप जो है इसे डिसेबल कर देंगे तो बिल्कुल रुक जाएगा और मैनुअल पर क्लिक कर देंगे तो जब तक आप जो है उसे डाउनलोड नहीं करेंगे तब तक आपका Internet कंज्यूम नहीं होगा। तो यहाँ पर हम डिसेबल पर क्लिक करेंगे, इसके बाद अप्लाई पर क्लिक कर देंगे तो वो जो है डिसेबल हो जाएगा। इसके बाद ओके पर क्लिक कर देंगे। और अगर आपको जो है विंडोज अपडेट को दोबारा से इनेबल करना है तो आपको इसी सेटिंग में आना है, दोबारा से इसी पर क्लिक करना है और डिसेबल की जगह जो है ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर देना है, अप्लाई पर क्लिक कर देना है और ओके। इसके बाद जो है इनेबल हो जाएगा। तो ये सेटिंग बंद करके आप अपने Internet को बचा सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो भी जानकारियाँ बताई है वो ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं होती है। और अगर आप जो है कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आपको उन जानकारियों को सीखना होगा जो लोगों को नहीं पता होती है। तो आपको जो है ऐसी ऐसी करके और भी जानकारियाँ सीखनी होगी अगर आप एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो। केवल एक वीडियो देखने से और केवल कुछ ही जानकारियाँ सीखने से आप एक्सपर्ट नहीं बन सकते हैं। कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनने के लिए सबसे पहले आपको कंप्यूटर की बेसिक जानकारियों को समझना होगा, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी पहले से ही वीडियो बनाए हैं। आप चैनल पर जाइएगा, प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा। इसके बाद जो बेसिक सॉफ्टवेयर होते हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए और उसका भी वीडियो मेरे चैनल पर है। इसके अलावा जितने भी कंप्यूटर की नई नई जानकारियां आती हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसके लिए जो है आपको हर एक जानकारी को सीखने के लिए अपडेट रहना पड़ेगा, यानी कि जैसे ही कोई भी नई जानकारी आती है और आप तुरंत उसे सीख लेते हैं तो ही आप कंप्यूटर के एक्सपर्ट कहलाएंगे और आप दूसरों को उन जानकारी के बारे में बता पाएंगे। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आप केवल एक वीडियो देखने से या फिर कुछ ही जानकारियों को सीखने से एक्सपर्ट नहीं कहलाएंगे। आपको एक लंबा समय देना होगा और बहुत सारी जानकारियों को सीखना होगा और हमेशा जो है अपडेट रहना होगा। इसके बाद जो है जब आप इतना काम कर देते हैं, एक लंबे समय बाद जो है आप खुद जो है अपने आप को कंप्यूटर में एक्सपर्ट फील करेंगे। फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैंने जो भी जानकारियां बताई है, क्या आपको इन जानकारियों के बारे में पहले से पता था? नीचे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।